Tata Motors back to back बड़े बड़े सरप्राइजेस दे रहा है। एक तो इनकी गाड़ियां सेफेस्ट गाड़ियों में आती है, दूसरी तरफ फीचर रिच है। काफ़ी सारे लोग panoramic sunroof को काफ़ी पसंद करते हैं, लेकिन उसके लिए आपको 16-17 लाख रुपए तक खर्च करने पड़ रहे थे। और अब आपको टाटा नेक्सॉन के साथ क्रिएटिव प्लस एस सी के साथ में panoramic sunroof मिल जाएगी, जिसको बारह लाख अस्सी हज़ार रुपये की एक्स शोरूम प्राइस पर इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। ये एडिशन नेक्सॉन को राइवल जैसे X U V three XO से कंपटीशन करने में और ज़्यादा बेहतर बनाता है। टाटा ने सितंबर 2024 में नेक्सॉन के टॉप स्पेक फेयरलेस ट्रिम में पहली बार panoramic sunroof ऑप्शन दिया था और अब 17 नेक्सॉन वेरिएंट में ये फीचर अवेलेबल है। नेक्सॉन जो है वो टॉप सेलर भी है, साथ ही साथ इसमें आपको पेट्रोल, डीजल, पेट्रोल के साथ सीएनजी मिल जाता है और इसका इलेक्ट्रिक वर्जन भी मार्केट में आता है। तो हर तरफ से फीचर पैक होने के साथ साथ ये अफोर्डेबल भी है, क्योंकि इलेक्ट्रिक वेरिएंट से भी इन्होंने बड़े प्राइस कट किए हैं और उस पर आपको डिस्काउंट ऑफर भी ऊपर से देखने को मिल जा रहे हैं। साथ ही साथ इस फेस्टिव सीजन सभी कार ब्रांड्स पर बड़े बड़े डिस्काउंट ऑफर मिल रहे हैं। आप देख रहे हैं Sunday car news episode OK car 24/7 YouTube channel पर। बात करते हैं अगली अपडेट की। मारुति सुजुकी डिजायर को नया अपडेट मिलने वाला है और ये अपडेटेड डिजायर 11 नवंबर 2024 को लॉन्च की जाएगी। यहाँ पर इसमें ओवरऑल स्टाइलिंग इसकी चेंज रहने वाली है। हालांकि अभी तक इसके केवल रेंडर्स पिक्चर ही सामने आए हैं, इसके अलावा कोई ऑफिशियल क्लिप या पिक्चर नहीं आई है। हालांकि इससे पहले टेस्टिंग के दौरान कई बार हालांकि इससे पहले कई बार मारुति सुजुकी डिजायर टेस्टिंग के दौरान नजर आ चुकी है और उसकी लाइट्स किस तरीके की दिखेंगी और इसकी जानकारी भी पहले से ही निकल करके सामने आ गई थी, लेकिन अभी ऑफिशियली रिवील होना बाकी है, जो कि नवंबर के पहले हफ्ते में ही रिवील कर दी जाएगी। फिलहाल के लिए कुछ इस तरीके का लुक आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स, 9 इंच का touch screen, wireless Android Auto, Apple CarPlay की connectivity, 6 airbag standard, wireless charger इसमें मिल जाएगा। साथ ही साथ डिजायर में अब आपको सनरूफ भी मिल जाएगी और ओवरऑल डिजाइन थोड़ा सा मॉडर्न मिलने वाला है। इसके अलावा पॉसिबिलिटी है कि एडास भी इसमें इंट्रोड्यूस किया जाए, लेकिन ये कंफर्म नहीं है। बाकी इसकी प्राइस वही 7 से 12 लाख रुपए के बजट में आपको मिलने वाली है। बात करते हैं अगली अपडेट की। स्कोडा की काइलक एसयूवी आने वाली है सब फोर मीटर एसयूवी सेगमेंट में, जिसके टीजर को जारी पहले ही कर दिया गया था, लेकिन अभी टेस्टिंग के दौरान इसका बेस वेरिएंट सामने आया है, जिसका कुछ इंटीरियर इस तरीके का लगने वाला है, साथ ही साथ एक्सटीरियर कैमोफ्लेज है। ये गाड़ी सब फोर मीटर एसयूवी सेगमेंट में आएगी, जिसमें Nexon, XUV three XO, Venue, Brezza वगैरह आती हैं। इस सेगमेंट में आएगी और सेम साढ़े सात से साढ़े बारह तेरह लाख रुपए के बजट में आने वाली है। ये केवल 1 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन के ऑप्शन में ही आएगी, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। अगली अपडेट की बात करते हैं तो रिसेंटली नई किया कार्निवल को लॉन्च किया गया। इसकी काफ़ी हाइप बनी थी और काफ़ी कम लोगों ने इसको कैंसिल किया है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लगभग पैंसठ सत्तर लाख रुपए की एमयूवी को लग्जरी क्लास पसंद करने वाले लोगों ने ही बुक किया होगा, जिसकी डिलीवरी अब शुरू कर दी गई है और इसके पहले ओनर बने सुरेश रैना। तो यहाँ पर जिन लोगों को भी प्रीमियम लग्जरी फीचर्स चाहिए थे और काफ़ी कंफर्टेबल राइड चाहिए थी, तो उन्होंने अपनी गाड़ी को बुक कर लिया है। और जहाँ तक है कैंसिलेशन कम हुआ है, तो इसका मतलब यही है कि बड़े इलीट क्लास लोगों ने ही इसको बुक किया था और अब उन सभी को इसकी डिलीवरीज मिलनी स्टार्ट हो गई है। लगभग अट्ठाईस सौ से तीन हज़ार के आसपास इसको बुकिंग्स मिली थी, जिसमें से लगभग पचास से साठ के आसपास ही कैंसिल हुई हैं। बाकी सबको गाड़ी डिलीवर की जाएगी धीरे धीरे। अगली अपडेट की बात करते हैं तो टाटा नेक्सॉन और पंच जो फाइव स्टार ग्लोबल एनकैप और भारत एनकैप सेफ्टी रेटिंग के साथ आती हैं, अब ब्रेजा और फ्रॉन्क्स से पीछे हो गई हैं। थर्ड क्वार्टर 2024 में मारुति ने ब्रेजा और फ्रॉन्क्स के साथ नवासी हज़ार नौ सौ चौरानवे यूनिट बेची हैं, जबकि टाटा के सब फोर मीटर एसयूवी की सेल्स तिरासी हज़ार एक सौ छत्तीस यूनिट ही रही है। मारुति की लार्जर डीलरशिप नेटवर्क और फेस्टिव सीजन डिमांड का भी इसमें योगदान हो सकता है। नेक्सॉन की गिरती सेल्स का एक रीजन टाटा कर्व ईवी का भी लॉन्च हो जाना है। इसके अलावा नेक्सॉन बायर्स कर्व ईवी को अपग्रेड कर रहे हैं। दूसरी तरफ एमजी विंडसर ईवी के स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स और महिंद्रा एक्सयूवी थ्री एक्सओ के नए फीचर्स जैसे panoramic sunroof ने भी नेक्सॉन के कंपटीशन को बढ़ा दिया है। बात करते हैं अगली अपडेट की। महिंद्रा एक्सयूवी थ्री एक्सओ का इलेक्ट्रिक वर्जन आने वाला है, जो कि नियर प्रोडक्शन रेडी फॉर्म में स्पाई किया गया है। ये अपकमिंग ईवी सब फोर मीटर एसयूवी सेगमेंट में आएगी, जो नेक्सॉन ईवी का डायरेक्ट कंपटीटर होने वाली है। ये एक्सयूवी फोर डबल ओ का facelift वर्जन है और नए डिजाइन लैंग्वेज के साथ आ रही है, जो इसके रोड प्रेजेंस को और भी बेहतर बना रहा है। इसमें आपको फ्रंट फीचर जो मिलेगा, जो करंटली बिक रही है थ्री एक्सो, उस जैसा ही मिलने वाला है और इंटीरियर भी काफी हद तक वैसा ही मिलेगा। फीचर्स की बात करें तो डैशबोर्ड पर soft touch material, ventilated front seat, 10.2 inch का touch screen infotainment system, Apple CarPlay, Android Auto की कनेक्टिविटी के साथ में digital instrument cluster, level two ADAS, panoramic sunroof, rear AC vents, ये कुछ प्रीमियम फीचर्स इसमें मिल जाएंगे। साथ ही साथ बताया जा रहा है 34.5 किलोवाट आवर और 39 किलोवाट आवर का बैटरी पैक इसमें मिल सकता है, जो लगभग जो लगभग 456 किलोमीटर तक की रेंज प्रॉमिस करता है। साथ ही साथ 45 किलोवाट आवर का बैटरी पैक भी इसमें मिल सकता है, हालांकि ये कंफर्म नहीं है। बाकी इसमें कॉपर कॉन्ट्रास्ट रूफ और यूनिक एलईडी डीआरएल्स के इसके खास फीचर में शामिल होंगे। अगली अपडेट की बात करते हैं तो वाराणसी में Hyundai Creta EV और Kia Carens EV को टेस्टिंग के दौरान स्पॉट किया गया है। दोनों models mass market EV segment को टारगेट करेंगे और इनका पावर ट्रेन और कुछ पार्ट्स शेयर्ड होंगे। Carens EV ICE facelift model पर बेस्ड होगी। इसमें सिक्स सीटर और सेवन सीटर ऑप्शन आपको मिलेगा। कैरेंस ईवी में आपको डुअल 10.25 इंच के स्क्रीन, panoramic sunroof, एडास जैसे फीचर्स मिल सकते हैं। वहीं क्रेटा ईवी में close off grills, aerodynamic alloy wheels जो कि रेंज को इंप्रूव करेंगे। इंटीरियर में आपको नए थीम ऑप्शन मिल जाएंगे, डायनामिक एम्बियंट लाइटिंग हो सकती है। क्रेटा ईवी में आपको 45 किलोवाट आवर का बैटरी पैक मिल सकता है जो 138 हॉर्स पावर जनरेट करेगा। साथ ही साथ यहाँ पर 450 किलोमीटर तक की रेंज इसमें क्लेम की जा सकती है। हालांकि रियल वर्ल्ड की जो रेंज होती है, जितनी भी क्लेम की जाती है उससे कम ही होती है, आप साढ़े तीन सौ ही मान करके चलो। बाकी गाड़ियों में जो जो चार सौ पाँच सौ क्लेम करते हैं तो वो गाड़ियाँ लगभग तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास ही जा पाती हैं रियल वर्ल्ड में। अगली अपडेट की बात करते हैं, सबसे बड़ा लॉन्च हुआ 2025 जीप मेरिडियन का। फेस्टिव सीजन के मौके पर इसको अपडेट किया गया है, नए फीचर्स और वेरिएंट इंट्रोड्यूस किए गए हैं और प्राइसेस चौबीस लाख निन्यानवे हजार रुपए से शुरू होंगी। पहली बार मेरिडियन में आपको 5 सीटर भी ऑप्शन मिल जाएगा जो कि बेस लॉन्गिट्यूड वेरिएंट में आएगा। हालांकि ओवरऑल जो साइज है वो उतना ही रहने वाला है। 5 सीटर में आपको 670 लीटर का बूट स्पेस इसमें मिल जाएगा। बाकी प्राइसेस काफी कम कर दी गई हैं। इसके अलावा मेरिडियन के टॉप वेरिएंट में आपको एडास भी मिल जाएगा और ओवरलैंड ट्रिम इसका टॉप वेरिएंट है। मेरिडियन के साथ Longitude, Longitude plus, limited optional और ओवरलैंड शामिल है। इसके अलावा देखा जाए तो panoramic sunroof, ventilated seat, 10.1 inch का यू कनेक्ट सिस्टम और इसमें आपको 2 लीटर डीजल इंजन मिलेगा जो 170 पीएस की पावर, 250 एनएम का टॉर्क जनरेट करेगा। ये 6 स्पीड मैनुअल और 9 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ आएगी। इसमें आपको फोर बाय टू और फोर बाय फोर दोनों ही ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। बाकी इसकी रोड प्रेजेंस काफी ज्यादा मैसिव है और एक माफिया लुक निकल करके आता है इसके ब्लैक कलर के साथ में। अगली अपडेट की बात करते हैं तो फॉक्सवैगन की तरफ से आ रही है, पचास हजार सेल्स का माइलस्टोन अचीव कर लिया है। साथ ही साथ प्रीमियम सेडान सेगमेंट में ये नंबर 1 पोजीशन पर भी आ गई है। अक्टूबर के महीने में काफी पसंद इसको किया जा रहा है और इसमें आपको 1 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन और 1.5 टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन का ऑप्शन मिलता है। अगर आपका बजट 15 लाख रुपए के आसपास है तो एक बेहतरीन सेडान आपको ये मिल रही है। हालांकि इसका बेस वेरिएंट आपको काफी सस्ता मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर अगर आपको फीचर रिच और वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट चाहिए तो लगभग आपको 13 से 14 लाख रुपए के आसपास ही वो मिलेगा। बात करते हैं अगली अपडेट की। इस फेस्टिव सीजन आपको सभी ब्रांड्स काफी बड़े-बड़े ऑफर्स दे रहे हैं और बड़े-बड़े ब्रांड्स ने बड़े-बड़े प्राइस कट भी किए हैं। इसके अलावा कुछ स्पेशल एडिशंस लॉन्च किए गए हैं इस फेस्टिव सीजन, जिसके बारे में हम आपको बता भी चुके हैं। जैसे मारुति सुजुकी वैगनार का वॉल्ट्स एडिशन आया है, जिसकी प्राइस लगभग पाँच लाख पैंसठ हज़ार रुपये से शुरू होती है। कुछ एडिशनल फीचर्स मिल जाते हैं जैसे व्हील आर्च क्लैडिंग, 6.2 इंच का touch screen with reverse parking camera और भी कई सारे फीचर्स मिल जाते हैं। और ये L X I, V X I और जेड एक्स आई के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा स्विफ्ट का ब्लिट्स एडिशन मिलता है L X I, V X I, V X I automatic के साथ में। स्विफ्ट के ब्लिट्स एडिशन के साथ आपको पचास हजार रुपए के फ्री एसेसरीज दिए जा रहे हैं और देखा जाए तो ये एडिशन के साथ ये कोई बेस वेरिएंट लगता भी नहीं है, उससे ये काफी ज्यादा अच्छा वेरिएंट लगने लगता है। साथ ही साथ ग्रैंड विटारा का डोमिनेंट एडिशन लॉन्च किया गया है, जहां पर आपको पचास हजार रुपए से ज्यादा के एसेसरीज फ्री दिए जा रहे हैं। बलेनो का रीगल एडिशन है, जिसमें भी आपको काफी अच्छे एसेसरीज मिल रहे हैं, dual tone seat cover, three D matte, chrome garnish और भी कई सारे एसेसरीज में शामिल हैं। इसके अलावा टोयोटा ने अपनी हाईराइडर, ग्लैंजा, रूमियन और टेसर, इन चारों के ही फेस्टिवल लिमिटेड एडिशन लॉन्च कर दिए हैं, जो कि सिर्फ इस महीने अक्टूबर के एंड तक ही अवेलेबल होंगे। इसमें आपको कॉम्प्लीमेंट्री एसेसरीज पैकेज दिए गए हैं, जो सेल्स को बूस्ट करने के लिए, आपको अट्रैक्ट करने के लिए एसेसरीज पैकेज दिए जा रहे हैं। महिंद्रा भी पीछे नहीं है, स्कॉर्पियो क्लासिक का बॉस एडिशन लॉन्च किया है। इसके बारे में संडे कार न्यूज में पिछले वाले एपिसोड में हमने आपको सभी जानकारी दे दी थी डिटेल से।
जीप ने अपना कंपास का एनिवर्सरी एडिशन लॉन्च किया है। इसके अलावा रेनो की तरफ से काइगर, ट्राइबर, क्विड का नाइट एंड डे एडिशन भी लॉन्च किया गया था, स्पेशली इस फेस्टिव सीजन के लिए, जो कि लिमिटेड 1600 यूनिट्स के साथ ही अवेलेबल था। अभी भी ये मार्केट में अवेलेबल है, जहां पर यूनिट होंगी वहां पर आपको ये बड़े-बड़े ऑफर्स और नए-नए स्पेशल एडिशंस भी देखने को मिल जाएंगे। बात करते हैं अगली अपडेट की। निसान अपनी एक और फ्लैगशिप एसयूवी को इंडिया में इंट्रोड्यूस करने की तैयारी कर रहा है, जिसको अगले साल एंड तक लॉन्च किया जाएगा। यह है निसान की पेट्रोल एसयूवी। ये फुल्ली इंपोर्टेड यूनिट के तौर पर इंडिया में आएगी और कंपनी के ब्रांड इमेज को बिल्ड करने में मदद करेगी। इसकी प्राइस काफी हाई हो सकती है। देखा जाए तो यहाँ पर इसमें 3.8 लीटर का V6 या 3.5 लीटर का ट्विन टर्बो पेट्रोल इंजन का ऑप्शन आपको मिल सकता है। इसका जो मुकाबला होगा मार्केट में वो टोयोटा के नए लैंड क्रूजर पराडो से होने वाला है। प्राइस की बात करें तो 1 करोड़ से ऊपर ही रहने की संभावना है, इससे कम प्राइस पे नहीं आएगी। निसान को ध्यान देना चाहिए मिड साइज एसयूवी सेगमेंट पर 15 से 20 लाख रुपए के बजट में, जिसमें एसयूवीज आजकल काफी कमाल कर रही हैं, कंपटीशन भी है और नई एसयूवीज आती हैं तो लोग अट्रैक्ट भी हो रहे हैं। ऐसा नहीं है कि नई एसयूवीज की तरफ अट्रैक्ट नहीं हो रहे, काफी अच्छे अच्छे ब्रांड्स हैं जिनकी नई एसयूवीज भी धमाल मचा रही हैं। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के लिए तो बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, OkCar247 यूट्यूब चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching.